नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की एक और बहुत ही ज्यादा जबरदस्ती क्लास में। हम लोग मुख्य तौर पर अपनी class 10th के जो हमारे प्यारे बच्चे उन सभी के साथ बात कर रहे हैं और कक्षा 10वीं के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए दोस्तों हम लोग आप सभी के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं हमारा ये जो master 30 batch है। यहां पर आप लोग देख पा रहे हैं यूपी बोर्ड लिखा है, भैया घबराने की जरूरत नहीं है। जो बच्चे हमारे यूपी बोर्ड के हैं उनके लिए तो ये क्लासेस हैं ही, उसी के साथ साथ अगर आप लोग किसी और बोर्ड के हैं, जैसे बिहार बोर्ड हुआ, झारखंड बोर्ड हुआ, सीबीएसई बोर्ड हुआ, छत्तीसगढ़ बोर्ड हुआ, एमपी राजस्थान, किसी और बोर्ड के हैं तो आप सभी बोर्ड के जो अलग अलग Hindi Medium के हमारे बच्चे हैं कक्षा 10वीं के, उनके लिए हमारी क्लासेस मौजूद हैं। तो अगर यूपी बोर्ड लिखा है तो आप लोगों को घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर जिस चैप्टर के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, ये जो हमारा master 30 batch है, इसके अंतर्गत हम लोग आपके हर एक चैप्टर, हर एक विषय से जो संबंधित है उसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट questions होते हैं उसको अपनी क्लास के अंतर्गत डिस्कस करते हैं। और हमारी ये जो आज की क्लास है दोस्तों, अगर आप लोग देखें तो हम लोग आप सभी के साथ डिस्कशन कर रहे हैं एक बहुत ही जबरदस्त से अध्याय का। भैया जिस चैप्टर का नाम क्या है दोस्तों, हमारा ये जो चैप्टर है इसका नाम है संसाधन एवं विकास, और हम लोग इसका आप सभी के साथ क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो questions हैं उनको एक एक कर डिस्कस करेंगे। ये चैप्टर आप लोग देखते हैं कि जो आपकी भूगोल या फिर जिसे हम लोग ज्योग्राफी के नाम से भी पुकारते हैं, वहां पर आपको देखने को मिलता है। काफी इंटरेस्टिंग, काफी सिंपल और काफी एंटरटेनिंग, काफी आप देखते हैं कि मजेदार बातें आपको इस चैप्टर के अंदर देखने को मिलती हैं। स्टार्ट करते हैं, डिस्कशन करते हैं कि हमारी आज की इस क्लास में हम लोग इस चैप्टर से संबंधित किन किन चीजों को पढ़ने का हमें मौका मिलेगा, किन किन चीजों को हम लोग समझने की अपने इस चैप्टर के अंतर्गत क्या करेंगे दोस्तों, कोशिश करेंगे। हम लोग सबसे पहले इस चैप्टर से संबंधित जो आप देखते हैं कि हमारे शॉर्ट questions हैं उसको डिस्कस करेंगे। फिर इस चैप्टर से संबंधित जो हमारे लॉन्ग questions होते हैं जिसे हम लोग दीर्घ उत्तर प्रश्न कहते हैं उनको डिस्कस करेंगे। और फिर हम लोग इस चैप्टर से संबंधित आपके जो आपके एमसीक्यू के questions होते हैं दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं। तो ये तीन महत्वपूर्ण भाग हैं, है ना। इस चैप्टर से जो भी लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, जो भी शॉर्ट क्वेश्चन बनता है, जो भी एमसीक्यू के सवाल बनते हैं उनको एक एक कर कर आप सभी के सामने रखेंगे। बस आपको क्या करना है, बस आपका ध्यान पूरे तौर पर कक्षा कक्ष के अंतर्गत होना चाहिए और आपको बताएंगे कि इस क्लास से बाहर आप लोग अपने पेपर के अंतर्गत किसी भी सवाल को आते हुए नहीं देखेंगे अगर वो इस चैप्टर से आ रहा है तो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। चैप्टर का नाम एक बार दोबारा देख लेते हैं। नाम है संसाधन विकास, ज्योग्राफी के अंतर्गत मौजूद है। इन बिंदुओं को हम लोग करेंगे डिस्कस और जल्दी से अब हम लोग आप सभी के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यही समझने की कोशिश करते हैं कि भैया ये जो चैप्टर का नाम है संसाधन विकास, ये संसाधन किस चिड़िया का नाम है, संसाधन क्या होता है, संसाधन चीज क्या है, उसे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। देखिए हमारे आसपास बहुत सी ऐसी चीजें हैं दोस्तों, हमारे पर्यावरण में हमारे आसपास बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनसे हमारी जरूरतें पूरी होती हैं, जिनसे हमारी आवश्यकताएं पूरी होती हैं, है ना। और उन्हीं चीजों को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उन्हीं चीजों को हम लोग संसाधन के नाम से पुकारते हैं। आपके आसपास मौजूद हर एक चीज जो आपकी जरूरत को पूरा करती है, आपके हाथ में मौजूद जो फोन है उसके जरिए आप कॉल करते हैं, आपकी बातचीत होती है, आप वीडियो देखते हैं, आप हमारी क्लासेस को देखते हैं, हर एक चीज जो हमारे आसपास मौजूद है जिससे हमारी आवश्यकता की पूर्ति होती है उसको हम लोग संसाधन कह रहे हैं।
मेरा चश्मा जिसके ज़रिए मैं आपको साफ देख पा रहा हूँ, ये जो स्क्रीन जिसके ज़रिए मैं लिख पा रहा हूँ, लिखने की आवश्यकता पूरी हो रही है, आपको पढ़ाने की आवश्यकता पूरी हो रही है। ऐसी हर एक चीज़ जो हमारे आसपास मौजूद है, जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करती है, उसे हम लोग संसाधन कहते हैं। और संसाधन को प्रयोग रूपी बनाने के लिए हमें तकनीक या फिर प्रौद्योगिकी की ज़रूरी होती है, हमें टेक्नोलॉजी चाहिए होती है, है ना। तो अगर टेक्नोलॉजी होती है तो हम संसाधन को एक अच्छे तरीके से प्रयोग में ला सकते हैं। ये संसाधन की परिभाषा आपको देखने को मिलती है। अब हमने संसाधनों को क्या किया है दोस्तों, अलग-अलग कैटेगरीज के अंदर बढ़ते हुए देखा है और उत्पत्ति के आधार पर, यानी कि संसाधन पैदा कैसे हो रहे हैं, उनका जन्म कैसे हो रहा है, उनको हमने दो कैटेगरी में बांटा है। एक कहलाते हैं जैव संसाधन। भाई ऐसे संसाधन जो हमें जीवित वस्तुओं से प्राप्त होते हैं, जैसे हमारे पेड़ से हमें मिलते हैं फल फूल, जैसे हमारे पशुओं से हमें मिलता है दोस्तों दूध, ऐसे हमारे संसाधन जो हमें जीवित वस्तुओं से मिलते हैं उन्हें हम लोग जैव संसाधन कहते हैं। और ऐसे हमारे संसाधन जो हमें निर्जीव वस्तु, जैसे चट्टान से आप देखते हैं कि हमें सोना चांदी मिल रहा है, है ना, आ, तो उनको हम लोग अजैव संसाधन के नाम से पुकारते हैं। अगला सवाल है, वही पूछा जा रहा है कि भैया जी जैव संसाधन क्या है। ऐसे हमारे संसाधन जो हमें जीवित वस्तुओं से प्राप्त होते हैं उनको हम लोग जैव संसाधन के नाम से पुकारते हैं। जैसे हमारे पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले फल फूल हुए, है ना, मछली हुई, है ना, पशु धन हुआ, तो जो सभी चीज़ें जो हमें जीवित वस्तुओं से प्राप्त हो रही हैं, जिनमें जीवन है, उनको हम लोग जैव संसाधन कहते हैं। अजैव संसाधन ऐसे हमारे संसाधन हैं जो हमें निर्जीव पदार्थों से प्राप्त होते हैं, जैसे आप देखते हैं कि मिट्टी हुई, हवा हुई, पानी हुई, इनमें जान नहीं होती और इनका प्रयोग हम लोग अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए करते हैं, तो इनको हम लोग अजैव संसाधन की कैटेगरी के अंतर्गत रखते हैं। संसाधन का एक और रूप होता है दोस्तों, जिसे हम लोग कहते हैं नवीकरणीय योग्य संसाधन। अब ये जो नवीकरणीय योग्य संसाधन है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। भैया जी, नवीकरणीय योग्य संसाधन हमारे ऐसे संसाधन हैं कि जिनका प्रयोग अगर हमने एक बार किया तो हम लोग उनका बार बार, बहुत बार, बहुत सारी बार प्रयोग कर सकते हैं, है ना। संसाधनों का ऐसा रूप जिनको एक बार इस्तेमाल करने के बाद हम लोग दोबारा, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, बहुत सारी बार क्या कर सकते हैं, अनगिनत बार, असीमित बार उनका प्रयोग कर सकते हैं। ऐसे संसाधनों को हम लोग नवीकरण योग्य संसाधन कहते हैं। ये कभी आपको खत्म होते हुए नहीं दिखते, ये असीमित है भैया, कभी खत्म नहीं होंगे। जैसे सूरज की रोशनी से अगर हम लोग बिजली बना रहे हैं, क्या एक बार बनाएंगे? नहीं, सूरज की रोशनी आती रहेगी, बिजली बनती रहेगी। हवा से अगर हम लोग बिजली बना रहे हैं, क्या सिर्फ एक बार बनाएंगे? नहीं, सूरज आप देखते हैं कि हवा आती रहेगी, बिजली बनती रहेगी। तो ऐसे हमारे संसाधन जिनका प्रयोग मनुष्य बार बार करता रहता है, जो असीमित हैं, जो बिल्कुल खत्म नहीं होंगे, है ना, और उन्हीं को हम लोग नवीकरण योग्य संसाधन के नाम से पुकारते हैं। जैसे सौर ऊर्जा हुई, पवन ऊर्जा हुई। तो ये जो हमारे संसाधन है दोस्तों, आपको दिखता है कि ये सभी संसाधन हमारे नवीकरण योग्य संसाधन कहलाते हैं। डिस्कशन करते हैं अनवीकरण योग्य संसाधन के बारे में। भाई अनवीकरण योग्य संसाधन हमारे ऐसे संसाधन होते हैं जिनका प्रयोग अगर आपने क्या किया दोस्तों, एक बार किया तो एक बार प्रयोग करने के बाद आप उनका प्रयोग दोबारा नहीं कर सकते। एक बार इस्तेमाल कर लिया तो दोबारा आप उनका इस्तेमाल नहीं कर सकते। जैसे आप देखते हैं कि आपके पास क्या है दोस्तों, जीवाश्म ईंधन। जैसे आप देखते हैं कि आपके पास कोयला है, कोयला अगर मैंने एक बार जलाकर उसका प्रयोग कर लिया, क्या दोबारा मैं उसका प्रयोग कर सकता हूं? नहीं, वो राख बन जाता है। अगर पेट्रोलियम को मैंने अपनी गाड़ी के अंदर डाल के गाड़ी को चलाया तो जब वो खत्म हो गया, क्या दोबारा प्रयोग रूपी है? नहीं, वो तो समाप्त हो जाता है। तो ऐसे हमारे संसाधन जो एक बार प्रयोग करने के बाद समाप्त हो जाते हैं और ये एक न एक दिन समाप्त हो जाएंगे। पृथ्वी में जहां पर भी हैं ये एक दिन समाप्त होंगे। इनको हम लोग नवीकरण अनवीकरण योग्य संसाधन कहते हैं। अगला सवाल है, इसको समझने के लिए दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे बिंदु को देखना होगा। संसाधनों का एक और स्वरूप होता है जिसे हम लोग किस नाम से पुकारते हैं, जिसे हम लोग अंतरराष्ट्रीय संसाधन के नाम से पुकारते हैं। अब ये अंतरराष्ट्रीय संसाधन क्या होते हैं दोस्तों? अंतरराष्ट्रीय संसाधन का मतलब होता है कि जो किसी एक देश की संपत्ति नहीं होते, जो आप देखते हैं कि जो पूरे दुनिया की संपत्ति मानी जाती है, या फिर आप देखते हैं कि दुनिया के अंतर्गत जो हमारी बड़ी बड़ी संस्थानें हैं, जैसे आप देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ हुआ, उसकी प्रॉपर्टी मानी जाती है, जो पूरे देश के संसा जो पूरी दुनिया के संसाधन माने जाते हैं, ऐसे संसाधनों को हम लोग अंतरराष्ट्रीय संसाधन के नाम से पुकारते हैं। और इनको समझने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, इनको समझने के लिए हमें आप सभी के सामने भारत के मानचित्र को देखना होगा। तो अगर आप लोग भारत की समुद्री सीमा को देखते हैं, है ना, ये हमारा अगर क्या हुआ दोस्तों, ये हमारा अगर दक्षिण भारत है, आप देखते हैं कि भारत की समुद्री सीमा से, है ना, भारत की जो हमारी समुद्री सीमा है, इससे अगर आप देखते हैं दोस्तों, इससे हमारा जो 200 किलोमीटर के अंदर अंदर का भाग है, यहाँ पर मौजूद जितने भी संसाधन होंगे, यहाँ पर मौजूद जितना भी तेल है, जितनी भी मछलियां हैं, वो भारत की मानी जाएंगी। और अगर आप देखते हैं कि किसी भी देश की आ, सीमा से, समुद्री सीमा से जब आप 200 किलोमीटर आगे चले जाते हैं, अब आप इससे आगे चले जाएंगे तो इससे आगे का जो क्षेत्र होगा ना, यहाँ पर मौजूद जो संसाधन होंगे भारत की सीमा से या किसी भी देश की समुद्री सीमा से 200 किलोमीटर तक का जो है वो तो भारत के संसाधन है, है ना, भारत की संपत्ति है। उससे आगे जब आप चले जाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं दोस्तों, उनको हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों की श्रेणी में रखते हैं। उन पर किसी एक देश का आप देखते हैं कि आधिपत्य नहीं होता, किसी एक देश की वो प्रॉपर्टी नहीं होते। अगला सवाल है कि संभावी संसाधन कौन से होते हैं। पेपर में बहुत बार पूछा जाता है, काफी इंटरेस्टिंग सा सवाल है और इसके बारे में जानना आप सभी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। स्टार का मतलब है कि दोस्तों एक अच्छा सवाल है। संभावी संसाधन हमारे ऐसे संसाधन होते हैं जिनका प्रयोग आप लोग देखते हैं कि दोस्तों जिनका प्रयोग हम लोग अभी नहीं कर रहे, इनका ना हम लोग भविष्य में प्रयोग करने की संभावना रखते हैं। जैसे अगर आप लोग भारत के मानचित्र को देखते हैं तो भारत के मानचित्र में हमारा जो गुजरात इलाका है और उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि जो हमारा राजस्थान एरिया है, तो भारत में गुजरात और राजस्थान एरिया, ऐसे हमारे दो राज्य हैं जहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में आप देखते हैं कि हवाएं चलती हैं, यहाँ पर हवाएं मौजूद हैं, तो हम यहाँ पर पवन चक्की लगाकर बिजली बना सकते हैं। अभी नहीं बना रहे, भविष्य में बना लेंगे, भविष्य में बनाने की संभावना है। ऐसे हमारे संसाधन जिनका प्रयोग हम लोग अभी नहीं कर रहे, वर्तमान में नहीं कर रहे, भविष्य में करने की संभावना है, भविष्य में कर लेंगे, उनको हम लोग संभावी संसाधन के तौर पर पुकारते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि सतत पोषणीय विकास से क्या तात्पर्य होता है। देखिए, सतत पोषणीय विकास का मतलब है कि अगर आपको विकास करना है, अगर आप लोग अपना जीवन बेहतर करना चाहते हैं, तो भाई पर्यावरण को बिल्कुल भी नुकसान ना पहुंचाओ। पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना, और जब आप अपनी भविष्य की जरूरतों को पूरा करने की कोशिश करते हैं, ऐसे विकास को हम लोग सतत पोषणीय विकास कहते हैं। मान लीजिए कि अगर आपको पेड़ों की जरूरत है तो ऐसे पेड़ों को निकालिए जो आपको देखते हैं कि सूख चुके हैं, जो बूढ़े हो चुके हैं, वहां से लकड़ियों को प्राप्त करें। जो आपके आपको दिखता है कि फलदार हमारे पेड़ हैं, जो मजबूत वृक्ष हैं, जो अभी आपको दिखता है कि हरियाली वाले वृक्ष हैं, उनको ना काटें। तो जब हम पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हुए अपनी आवश्यकताओं को पूरी करते हैं, उन्हीं को हम लोग, उस तरीके के विकास को हम लोग सतत पोषणीय विकास के नाम से पुकारते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पूछा जा रहा है कि हमारा जो पूरा का पूरा भारत है, भारत के अंदर जो हमारे संसाधन है ना, वो सही तौर पर बटे हुए नहीं है, और इसीलिए हमें जरूरत होती है किस चीज की, संसाधन नियोजन की, है ना। जो जम्मू कश्मीर में संसाधन है, क्या वही संसाधन केरल में है? ऐसा नहीं है। जो केरल में संसाधन है, क्या वही संसाधन हमारे आपको दिखता है कि असम में है? ऐसा नहीं है। भारत एक बहुत बड़ा देश है और इसीलिए हमारे देश के अंदर मौजूद जितने भी संसाधन, जितने भी रिसोर्सेज, जितने भी आप देखते हैं कि संसाधन हैं, वो एक समान तौर पर बटे हुए नहीं है, और इसीलिए देश के अंदर इनको प्रयोग करने के लिए हमें नियोजन या फिर प्लानिंग की ज़रूरत होती है। और भारत के अंदर जो हमारे ये संसाधन है, इनकी जो प्लानिंग है वो तीन तरीके से की जाती है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, भारत के मानचित्र को देखते हैं और उसके अंतर्गत जहां जहां पर जो जो संसाधन है उनको क्या किया जाता है, उनको चिन्हित किया जाता है कि कौन से इलाके में, कौन से राज्य में कौन सा संसाधन है, पहले उन्हें ढूंढा जाता है, उनकी उनकी सबसे पहले पहचान की जाती है। फिर उसके बाद इन संसाधनों को निकालने के लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी की कैसे कैसे हम इन संसाधनों को निकालेंगे, उसकी टेक्नोलॉजी और उसके लिए हम लोग अपनी टीम को तैयार करते हैं, देश की सरकार ऐसा करती है। और उसके बाद आप देखते हैं कि जो संसाधन निकाल लिए गए हैं, इनके बीच में आप लोग देखते हैं कि जो अलग अलग सरकारें हैं, जो एक राज्य की सरकार दूसरे राज्य के साथ क्या करती है, अच्छे संबंध को बनाती है, है ना। तो भारत में अगर हम लोग बात करते हैं, जो हमारा संसाधन नियोजन है कुछ इस तरीके से होता है कि देश के मानचित्र को देखा जाता है, उसमें जहां जहां पर जो जो संसाधन है उनकी पहचान की जाती है। संसाधनों की पहचान करने के बाद एक टीम नियुक्त की जाती है जो उस संसाधनों को निकालने के लिए टेक्नोलॉजी को तैयार करती है। और उसके बाद हम देखते हैं कि जब हमारे संसाधन बन के तैयार हो जाते हैं तो इन संसाधनों को आपस में बांटा जाता है, है ना। जो एक राज्य है वो दूसरे राज्य के साथ अपने संसाधनों को बांटता है।
अगला सवाल है कि जितने भी हमारे ये संसाधन है ना दोस्तों, आपको दिखता है कि हमें इन संसाधनों के संरक्षण की ज़रूरत है। जी हाँ, आप अपने आसपास मौजूद जितने भी संसाधन देखते हैं ना दोस्तों, आपको वो सीमित तौर पर दिखते हैं। हमारी पृथ्वी में मौजूद पेट्रोलियम हुआ, कोयला हुआ, प्राकृतिक गैस हुई, या फिर और भी जितने हमारे संसाधन हैं, सोना चांदी हुआ, हीरा हुआ, मैग्नीशियम हुआ, ये सभी संसाधन एक ना एक दिन आपको क्या दिखते हैं, समाप्त होते हुए देखते हैं। और हमारा क्या है दोस्तों, हम लोगों ने इनका अंधाधुंध तरीके से प्रयोग किया है, हमारे पूर्वजों ने, है ना। अब हमने पहले तो गलत तरीके से प्रयोग कर लिए, अब हमें समझदारी के साथ प्रयोग करना होगा, क्योंकि अगर हमारे ये संसाधन हमें खत्म होते हुए दिख गए तो इनके समाप्त होने से हमारे अस्तित्व पर भी खतरा आ सकता है। और इसीलिए हमें क्या है दोस्तों, इनके संरक्षण की या फिर आप लोग देखते हैं कि इनके बचाव की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। अगला सवाल है कि अगर हम लोग ज़मीन की बात करते हैं, जो हमारा भूमि है दोस्तों, भूमि भी एक संसाधन है। जी हाँ, हमारी अधिकतर सभी ज़रूरतें ज़मीन पर पूरी होती हैं या फिर भूमि पर पूरी होती हैं, और इसीलिए भूमि को हम लोग भू संसाधन के नाम से पुकारते हैं। अब भारत के अंदर जो हमारी ये भूमि है ना दोस्तों, पहाड़ के तौर पर आपसे इस पे कहा जा रहा है टिप्पणी लिखें, तो हमारे भारत की जितनी भी ज़मीन है उसका लगभग 30% जो है वो हमें पहाड़ों के रूप में देखने को मिलता है। भारत के जो ये पहाड़ हैं वहां पर ही भारत की सबसे बड़ी बड़ी नदियां, सिंधु नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी हमें निकलते हुए दिखती है। ये नदियां पूरे तौर पर बारहमासी होती हैं, यानी कि इन नदियों में साल के 12 महीने तक पानी दिखता है, क्योंकि ये पहाड़ के इलाके, ठंडे इलाके, बर्फ वाले इलाके से आते हुए दिखती हैं। ये नदियां जब मैदानी इलाकों में आती हैं तो बहुत अच्छी मिट्टी को लेकर आती हैं, और इन्हीं मिट्टियों से हम देखते हैं कि हमारे भारत के मैदानी इलाकों का, यूपी, बिहार, राजस्थान, दिल्ली, इन सभी इलाकों का आप देखते हैं कि निर्माण हुआ है। तो ये जो हमारे पहाड़ हैं दोस्तों, भारत के अंदर पानी की पूर्ति कराते हैं, मिट्टी की पूर्ति कराते हैं, और बहुत बड़े स्तर पर आप देखते हैं कि भारत की लगभग 30% जो ज़मीन है वो पहाड़ों के तौर पर हमारे सामने उपस्थित है। अगला सवाल है कि मैदान के तौर पर कि भारत में मैदान कैसे हैं, है ना, भारत में मैदानों का क्या स्वरूप है ये पूछा जा रहा है। तो भारत की लगभग 43% जो ज़मीन है वो मैदानी भाग में है, मैदान के रूप में है। अब मैदान ऐसे इलाके हैं जो पूरे तौर पर आपको समतल सपाट दिखते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल समतल सपाट हैं तो अधिकतर आर्थिक क्रियाएं इन्हीं इलाकों में होती हैं, है ना। आ, बिल्कुल समतल सपाट इलाके हैं तो यहीं पर कारखाने हैं, फैक्ट्रियां हैं, उद्योग धंधे हैं, बड़े-बड़े बाजार यहीं पर इन आ, मैदानी इलाकों में हमें देखने को मिलते हैं, जैसे हमारा यूपी, राजस्थान, आप देखते हैं कि बिहार, मध्य प्रदेश, है ना, गुजरात, जो समतल इलाके हैं जो भारत के अंतर्गत आपको देखते हैं कि हमारा नॉर्थ इंडिया हुआ दोस्तों, इन इलाकों में अधिकतर आर्थिक क्रियाएं होती हैं। ये खेती के लिए सबसे उपयुक्त हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा उपजाऊ ज़मीन हमें देखने को मिलती है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग भी बसे हुए देखते हैं क्योंकि यहाँ पर घर बनाने बहुत आसान होते हैं। अगला सवाल है दोस्तों कि भू निम्नीकरण का मतलब क्या होता है। बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, भू निम्नीकरण का मतलब होता है कि जो ज़मीन है ना, ज़मीन, उसके अंतर्गत आप देखते हैं कि जो ज़मीन की शक्ति है, ज़मीन की जो अपनी शक्ति है उसके अंदर क्या आती है दोस्तों, जब हमें कमी आते हुए दिखती है, जब ज़मीन की जो अपनी शक्ति है उसकी पावर में कमी आती है तो उसे हम लोग भू निम्नीकरण कहते हैं। और भू निम्नीकरण कैसे होता है, हम देखते हैं कि जो ज़मीन है हमने क्या किया दोस्तों, उसके अंदर जो जानवर थे ना, वहां पर उन जानवरों ने पशुचारण कर लिया, यानी कि जानवरों ने जमीन के ऊपर मौजूद जो छोटी छोटी घास थी उसको समाप्त कर लिया। अब घास ही नहीं है तो जमीन को उत्पादकता के लिए सही तत्व नहीं मिल पा रहे। हमने पेड़ जो थे, पेड़ जमीन के अंदर जो होता है दोस्तों उसको मजबूती से बांधे रखते हैं। जमीन को अगर फलने फूलने देना है, जमीन की शक्ति को बनाए रखना है तो उस पर हरियाली होनी चाहिए। अगर हम पेड़ों को ही काट देंगे, बंजर जमीन होगी तो हमारी जमीन की शक्ति खत्म हो जाएगी। और अगर हम जमीन को छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित कर देते हैं तो उससे भी आप देखते हैं कि हमारी जमीन की जो अपनी शक्ति होती है, पावर होती है, उत्पादकता होती है, वो कम होती है। यहाँ से कुछ हमारे दोस्तों आप देखते हैं कि एमसीक्यू के जो हमारे प्रश्न है वो उनको एक एक कर कर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सवाल पूछा जा रहा है कि हमारा जो पंजाब राज्य है वहां पर भूनिम्नीकरण हो रहा है, वहां पर भूनिम्नीकरण क्यों हो रहा है ये पूछा जा रहा है। भूनिम्नीकरण का मतलब भारत का जो हमारा पंजाब राज्य है दोस्तों, अगर आप देखते हैं ये जो हमारा पंजाब राज्य है दोस्तों, सबसे ज़्यादा आप देखते हैं कि खेती के लिए प्रसिद्ध है ये राज्य, लेकिन इस राज्य के अंदर ज़मीन की जो शक्ति है उसमें कमी आ रही है। इसके पीछे कारण है कि हमने क्या किया है, यहाँ पर ना अधिक सिंचाई कर दी है, ज़रूरत से ज़्यादा पानी दे दिया है। तो ज़रूरत से ज़्यादा पानी देने की वजह से भी आप देखते हैं कि जो ज़मीन की शक्ति है उसमें कमी आ रही है। ज़्यादा पैदावार के लिए ज़्यादा पानी दे दिया, उससे नुकसान हुआ और ज़मीन में निम्नीकरण होने लगा, ज़मीन निम्न बनती चली गई, कमज़ोर होती चली गई। अगला सवाल है कि जो हमारा लौह अयस्क है दोस्तों, है ना, ये जो हमारा लौह अयस्क होता है ये किस प्रकार का हमारा संसाधन है, ये अनवीकरणीय योग्य संसाधन हमें देखने को मिलता है। बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल है कि ज्वारीय ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है। ज्वारीय ऊर्जा का मतलब होता है, आप देखते हैं कि जो समुद्र है, समुद्र के अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि जो हमारी हवाएं होती हैं, समुद्र होता है, समुद्र का पानी दिन में एक बार ऊपर जाता है और दिन में एक बार नीचे आता है। समुद्र का पानी दिन में जब ये एक बार ऊपर जा रहा होता है अपने आप, तो इसके आसपास हम लोग छोटी छोटी पंखड़ियां लगा देते हैं। ये पंखड़ियां घूमती हैं और इन्हीं पंखड़ियों से हम देखते हैं कि बिजली बनाते हैं और इनको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, पुनः पूर्ति योग्य संसाधनों के नाम से पुकारते हैं। एक बार हमने बिजली बनाई, दोबारा बनाएंगे, तीसरी बार बनाएंगे, चौथी बार बनाएंगे। ये नवीकरणीय संसाधन भी है या फिर आप लोग कह सकते हैं कि ये एक पुनः पूर्ति योग्य है कि बार बार इसका प्रयोग किया जाता है। अगला है कि निम्नलिखित में से भारत में ऐसा कौन सा प्रांत या फिर राज्य है जहां पर हमें सीढ़ीदार खेती देखने को मिलती है। सीढ़ीदार खेती का मतलब होता है कि मान लीजिए कि ये हमारा क्या है दोस्तों, एक पहाड़ है। इस पहाड़ के ऊपर आप लोग देखते हैं कि इस पहाड़ के ऊपर सीढ़ीदार जो स्टेप बाय स्टेप है ना, आप देखते हैं कि स्टेप बाय स्टेप के हिसाब से जो उसकी ढलान है उस पर खेती की जाती है। और ये भारत के उसी राज्य में होगी जहां पर पहाड़ है और वो हमारा उत्तरांचल राज्य है, जिसे हम लोग उत्तराखंड के नाम से भी पुकारते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, पूछा जा रहा है कि इनमें से वो कौन सा राज्य है जहां पर हमें काली मिट्टी देखने को मिलती है। तो भारत का ऐसा राज्य है, दिए गए ऑप्शंस में से तो गुजरात है, सबसे ज्यादा तो महाराष्ट्र में देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पर महाराष्ट्र तो ऑप्शन है नहीं दोस्तों, है ना। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि गुजरात ही ऑप्शन है, तो गुजरात सही होगा। सबसे ज्यादा तो महाराष्ट्र में देखने को मिलती है, दूसरी गुजरात। काली मिट्टी के अंदर हम लोग देखते हैं कि दोस्तों कपास की खेती हमें बड़े लेवल पर होते हुए दिखती है। अगला प्रश्न देखते हैं, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित शब्दों में आपको 30 शब्दों में उनका आंसर देना है निम्नलिखित प्रश्नों का। सवाल है काफ़ी इंटरेस्टिंग और इसका आंसर हमें पेश करना है कि तीन राज्यों के नाम बताइए जहां पर काली मिट्टी पाई जाती है और इसमें कौन सी फसल को उगाया जाता है। काली मिट्टी भारत में सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में, उसके बाद आप देखते हैं कि गुजरात में, फिर मध्य प्रदेश में, फिर छत्तीसगढ़ में देखने को मिलती है। और काली मिट्टी में हम लोग कपास की खेती को करते हैं, यानी कि रुई को उगाते हैं जिससे कपड़ा बनता है। अगला सवाल है कि पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन, मृदा अपरदन का मतलब क्या होता है दोस्तों? मृदा अपरदन का मतलब होता है मिट्टी में कटाव हो जाना, मिट्टी का कट जाना, कि बहुत ज्यादा पानी आया, पानी आया तो पानी के आ जाने से मिट्टी में कटाव हो जाता है, मिट्टी कट जाती है, उसी को हम लोग मृदा अपरदन कहते हैं। और इसके अलग अलग कारण होते हैं, है ना। इसके लिए हमें क्या करना होगा, अगर आपको मिट्टी के कटाव को रोकना है कि मिट्टी इकट्ठी रहे, जुड़ी रहे, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, समुच्च जुताई, है ना। आपको मतलब क्या दिखता है दोस्तों, आप देखते हैं कि इसके लिए हमें इस प्रकार से खेती करनी होगी कि जिसके अंदर जो हमारी, जो हमारे पेड़ हो ना, वो एक दूसरे के साथ खड़े रहें, कि हमारे जो वृक्ष हैं वो एक दूसरे के साथ खड़े रहेंगे, तो इससे जो ज़मीन है वो आपस में जुड़ी रहेगी और उसमें कटाव पैदा होता हुआ नहीं दिखेगा। और सीढ़ीनुमा हमें खेत बनाने होंगे। अगर पहाड़ी इलाके हैं तो अगर हम स्टेप बाय स्टेप वहाँ पर खेती करेंगे तो उससे भी आपको दिखता है कि जो हमारी ये मृदा अपरदन है, मिट्टी में कटाव होता है, उसको रोका जा सकता है। अगला सवाल है कि अजैव और जैव संसाधन क्या है, कि जो जीवित वस्तुओं से प्राप्त होते हैं उन्हें जैव संसाधन, जो निर्जीव वस्तुओं से प्राप्त होते हैं उन्हें हम लोग आप क्या कहते हैं, अजैव संसाधन कहते हैं। कुछ लॉन्ग questions अब आपके सामने पेश किए जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो सवाल पूछा जा रहा है 120 शब्दों में हमें इसका आंसर लिख देना है कि हमारे प्यारे भारत के अंतर्गत आपसे पूछा जा रहा है कि साल 1960 से साल 1961 के बीच जंगल जो था भारत में उसकी क्या स्थिति रही है, धीरे धीरे आज़ादी के बाद से भारत में जंगलों का क्या स्वरूप रहा है वो हम देखते हैं। तो भारत में अगर हम लोग भूमि के उपयोग को समझने की कोशिश करते हैं तो हम पाते हैं कि हमारे देश में लगभग 54% से जो अधिक इलाका है दोस्तों, आप लोग देखते हैं कि वो पशुओं, आप देखते हैं कि वो उन्हीं पर हम लोग क्या कर रहे हैं, उन्हीं पर हम लोग खेती बाड़ी कर रहे हैं। तो 54% जो हमारे देश की ज़मीन है वो क्या है दोस्तों, आप देखते हैं कि वो हमारे लिए खेती बाड़ी के तौर पर प्रयोग में आ रही है। शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र एक ऐसा इलाका है, एक ऐसा क्षेत्र है, पूरे देश की जो ज़मीन है, पूरे देश की जो भूमि है, अगर मैं आपसे कह रहा हूँ शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र, यानी कि एक ऐसा क्षेत्र जो हम खेतों के तौर पर प्रयोग करते हैं, और देश में लगभग टोटल भूमि का 54% ऐसी ज़मीन है जो उपयोग रूपी है, जहां पर खेती की जा सकती है। अगर हम लोग बात करते हैं दोस्तों भारत के अंदर ये जो खेत का स्वरूप है ना, ये राज्यों राज्यों में बदल जाता है। जैसे अगर आप बात करें हमारे पंजाब राज्य की 80% जो ज़मीन है वहां पर खेती की जाती है। लेकिन अगर हम बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की, मिजोरम की, मणिपुर की, अंडमान निकोबार की, वहां पर मात्र 10% ज़मीन पर ही खेती की जाती है। तो राज्यों के आधार पर भी हम देखते हैं कि हमारे यहाँ खेती का स्वरूप बदलता गया है। उसी के साथ साथ भारत में अगर बात की जाए तो गैर कानूनी ढंग से क्या किया गया है, जंगल की कटाई की गई है। हमने अपने फायदे के लिए, सड़क बनाने के लिए, घरों को बनाने के लिए जंगलों को बड़े लेवल पर काटा है, जिससे हमारे जंगल कट गए तो आपको दिखता है कि ज़मीन की जो शक्ति थी वो कमज़ोर हुई, मृदा अपरदन, मिट्टी का कटाव भी हमें देखने को मिलता है। और इससे जो जंगलों के आसपास बड़ी आबादी थी ना दोस्तों, जो इन जंगलों पर निर्भर थी, उनके, उनको भी अपना जीवन आप देखते हैं कि बड़े लेवल पर कमज़ोरी से आप देखते हैं कि उनको गुजारना पड़ा।
अगला सवाल है कि प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारणों का संसाधनों का अधिक उपयोग कैसे हुआ, है ना। आप सभी को पता है कि मनुष्य एक प्रकार से एक लालची आपको दिखता है कि स्वरूप को रखता है। हम सभी के अंदर लालच है, हम सभी कहीं ना कहीं लालची हैं। और शुरुआत की अगर बात करते हैं कि जब हमें पता चला कि हमारे पास इस अजीब, इस भिन्न भिन्न तरीके के, है ना, संसाधन है, तो मनुष्य ने क्या किया दोस्तों, कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी तकनीक को बनाया और उस तकनीक को बनाने के बाद हमने क्या किया दोस्तों, इन संसाधनों का अंधाधुंध तरीके से प्रयोग किया। टेक्नोलॉजी के बन जाने के बाद मनुष्य ने अपने आप को आर्थिक तौर पर अमीर बनाने की कोशिश की, जिससे जिससे हम देखते हैं कि भारत के अंदर लोगों की आमदनी तो बढ़ी है, लेकिन आप देखते हैं कि हर चीज़ की मांग भी बढ़ गई। अब लोगों के पास पैसा है, लोगों के पास पैसा है तो हर व्यक्ति अब हर चीज़ को प्राप्त करना चाहता है। अब हर व्यक्ति हर चीज़ को प्राप्त करना चाहता है तो इससे हमारा जो संसाधन है उन पर अधिक बोझ बढ़ने लगा है, है ना। पहले समय में अगर आप लोग देखें, आपके माता पिता कहते थे पहले की चीज़ें सही थी, पहले बहुत सिंपल जीवन था, चीज़ें कम थी, उसी में लोग खुश रहते थे। अब लोगों के पास टेक्नोलॉजी आई है, टेक्नोलॉजी आने से लोगों के पास पैसा आया है, पैसा आने से आप देखते हैं कि अब लोगों की डिमांड ज़्यादा बढ़ गई है, लोग हर एक चीज़ को प्राप्त करना चाहते हैं, जिससे संसाधनों पर अतिरिक्त भार पड़ा है और हर एक व्यक्ति हर संसाधन को प्राप्त करना चाह रहा है, है ना। अगला सवाल है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार हमें देखने को मिलता है। भारत में ऐसी कौन सी मिट्टी है जो सबसे ज़्यादा बड़े स्तर पर हमें फैले हुई दिखती है? तो हमारे जो गंगा के मैदान हुए, यूपी हुआ, बिहार हुआ, मध्य प्रदेश हुआ, दिल्ली हुआ, पंजाब हुआ, हरियाणा हुआ, इन राज्यों के अंदर जो आप मिट्टी देखते हैं इसे जलोढ़ मिट्टी के नाम से पुकारा जाता है और यही भारत में मौजूद सबसे ज़्यादा मिट्टी का स्वरूप हमें देखने को मिलता है दोस्तों। और ये सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी भी होती है, सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी भी इसे कहा जाता है, जिसका नाम है, क्या नाम है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं जलोढ़ मिट्टी। ऑप्शन ए अपन लोगों का बिल्कुल सही है। अगला सवाल है कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? भाई काली मिट्टी को हम लोग काली मिट्टी भी कहते हैं और इसका एक और नाम है दोस्तों रेगुर मिट्टी। और इसको हम लोग देखते हैं कि ये कपास के लिए, जो कपास की खेती होती है उसके लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त मानी जाती है, है ना। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, एक और अच्छा सा सवाल आपके सामने रखते हैं कि इनमें से काली मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है। काली मिट्टी हमें कौन से क्षेत्र में दिए गए ऑप्शंस में से देखने को मिलेगी? छोटा नागपुर, महाराष्ट्र, पंजाब या फिर केरल। आप सभी को पता है कि जो हमारी काली मिट्टी है वो हमारे महाराष्ट्र राज्य में हमें देखने को मिलती है सबसे ज्यादा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है कि बांगर मिट्टी किसे कहा जाता है, है ना। अगर आप लोग हमारी जलोढ़ मिट्टी को देखते हैं दोस्तों, ये जो हमारी जलोढ़ मिट्टी है, है ना, हमारी जो जलोढ़ मृदा है, इसके हमें दो रूप देखने को मिलते हैं। एक को कहा जाता है खादर, ठीक है, और खादर जलोढ़ मिट्टी, और दूसरे को कहा जाता है बांगर जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। तो जलोढ़ मिट्टी के ही दो रूप हैं, खादर जलोढ़ मिट्टी और बांगर जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो बांगर मिट्टी है इसे क्या कहा जाता है, कि जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होगी उसे कहेंगे बांगर, नवीन जलोढ़ मिट्टी को कहेंगे, लेटराइट मिट्टी को कहेंगे या फिर बंजर मिट्टी को कहेंगे।
तो बांगर मिट्टी जो होती है दोस्तों, आप देखते हैं कि ये हम सबसे पहले तो समझ लीजिए कि जितनी भी हमारी ये जलोढ़ मिट्टी है ये हमें कहाँ देखने को मिलेगी, ये हमें नदी के पास देखने को मिलती है। आप देखते हैं कि नदी है, नदी के पास ही आप देखते हैं कि नदी के पास ही हमें ये जलोढ़ मिट्टी देखने को मिलती है। तो जो जलोढ़ मिट्टी नदी के पास होती है दोस्तों उसको हम लोग खादर कहते हैं, और जो जलोढ़ मिट्टी नदी से दूर होती है उसे अपन लोग क्या कहते हैं, बांगर कहते हैं। जो पुरानी होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, बांगर कहेंगे। अगला सवाल है कि काली मिट्टी किस फसल के उत्पादन के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है? आपको पता है कि कपास का उत्पादन इसमें आप देखते हैं कि किया जाता है, कपास काली मिट्टी में उगती है। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पूछा जा रहा है कि संसाधन शब्द के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, है ना। तो चार ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको बताना होगा कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। संसाधन प्रकृति के मुक्त उपहार हैं, ये मानव गतिविधियों के कार्य हैं, ये सभी वस्तुएं जो प्रकृति में पाई जाती हैं, चीज़ें जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इस्तेमाल नहीं की जा सकती हैं। तो कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है ये आपको बताना है, है ना। तो संसाधन जो है दोस्तों आप देखते हैं कि प्रकृति के मुक्त उपहार हैं, प्रकृति के द्वारा हमें दिए गए हैं और मनुष्य पर एक प्रकार से नेचर का ये एक हमारे लिए एहसान हमें देखने को मिलता है, है ना। तो ये हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल सही बनता है, उपयुक्त बनता है, है ना। अगला सवाल है कि वो संसाधन जिनके निर्माण में लंबा भूवैज्ञानिक समय लगता है वो क्या कहलाते हैं। ऐसे हमारे संसाधन जिनको बनने में आप देखते हैं कि बहुत लंबा समय लगता है और अगर ये एक बार समाप्त हो जाएंगे तो उनको प्राप्त करना बहुत मुश्किल होगा, इनको हम लोग अनवीकरणीय संसाधन कहते हैं। जैसे हमारा कोयला हुआ, पेट्रोलियम हुआ, आप देखते हैं कि प्राकृतिक गैस हुई। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से सामुदायिक संसाधन नहीं है। सामुदायिक संसाधन का मतलब होता है जो हर एक संसाधन हर समुदाय हर व्यक्ति के द्वारा प्रयोग में लाए जा सकते हैं। तो मंदिर सभी के द्वारा प्रयोग में लाया जाएगा, मस्जिद भी, सार्वजनिक पार्क भी। ये जो घर होता है ये हर एक व्यक्ति का पर्सनल होता है, आपका घर आपका है, समुदाय का थोड़ी है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही बनेगा। अगला सवाल है कि विकास की स्थिति के आधार पर संसाधनों को डैश रूप में बांटा गया है। हमने संसाधनों को अलग-अलग कैटेगरीज के अंदर बढ़ते हुए देखा है और संसाधन धीरे-धीरे डेवलप्ड हुए हैं। इनको विकास के स्तर पर हमने अलग-अलग तरीकों से देखा। इसको हम लोग संभावी संसाधन भी कहते हैं कि ऐसे संसाधन जिनको भविष्य में प्रयोग करने की संभावना है। सिंचित कोष का मतलब है कि ऐसे हमारे संसाधन जिनको हम लोग बहुत सीमित तौर पर प्रयोग कर रहे हैं। भंडार का मतलब है कि ऐसे संसाधन जो हमारे पास हैं तो सही, लेकिन हम उनका प्रयोग नहीं कर पा रहे। जैसे हमारे पास पानी तो है, लेकिन उस पानी के अंतर्गत मौजूद जो हाइड्रोजन गैस है हम उसको उससे अलग नहीं कर पा रहे, है ना। अगर भविष्य में जब हमारे पास पानी से हम हाइड्रोजन गैस को अलग कर लेंगे तो उससे हम लोग अपनी कारों को और वाहनों को चला सकते हैं। ऐसे हमारे संसाधन जो भविष्य के लिए सुरक्षित हैं उनको भंडार कहा गया। जिनके लिए अभी टेक्नोलॉजी नहीं है, जिनके लिए टेक्नोलॉजी है लेकिन प्रयोग नहीं कर रहे उन्हें संभावी संसाधन कहा। सिंचित कोष का मतलब जिनका प्रयोग बहुत सीमित लेवल पर होता है। तो ऐसे सभी संसाधनों को हम लोग विकसित की कैटेगरी में विकास की स्थिति के तौर पर पुकारते हैं। हमारा ये जो कोयला है ये किस प्रकार का संसाधन है? कोयला एक ऐसा संसाधन है एक बार प्रयोग करने के बाद समाप्त हो जाता है और ऐसे संसाधन को हम लोग अनवीकरणीय संसाधन के तौर पर पुकारते हैं।
अगला सवाल है कि अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? संसाधन जो अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों के द्वारा नियंत्रित, संस्थानों के द्वारा नियंत्रित होते हैं, संसाधन जो क्षेत्रीय जल से परे हैं, संसाधन जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ पाए जाते हैं, संसाधन जो अभी अभी विकसित हुए हैं। देखिए, ऐसे संसाधन जिन पर किसी एक देश का नहीं बल्कि दुनिया की जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है, जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ, उन पर आप देखते हैं कि आधिपत्य रखेगी, उन पर अपना स्वामित्व रखेगी, तो उनको हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संसाधन के संदर्भ के तौर पर पुकारते हैं। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है कि प्राकृतिक संसाधन का भंडार सीमित है, इनमें से वो कौन से संसाधन हैं, है ना, जो प्राकृतिक संसाधन है, प्रकृति से प्राप्त हो रहे हैं, लेकिन वो एक ना एक दिन आपको दिखता है कि खत्म होंगे। सौर ऊर्जा हुई, पवन ऊर्जा हुई, जलीय ऊर्जा हुई, है ना, ये कभी खत्म नहीं होंगे। सूरज की रोशनी से बिजली बनती ही रहेगी जब तक सूरज रहेगा। हवा से हम बिजली बना सकते हैं, जल यानी कि पानी के ऊपर जब हम बिजली बना रहे हैं तो वो भी बनता ही रहेगा, लेकिन जो हमारे खनिज तेल हैं आपको दिखता है कि एक ना एक दिन ये समाप्त हो जाएंगे, है ना, ये सीमित हैं। अगला सवाल है कि बांधों में जल किस संसाधन वर्ग का उदाहरण है। आप देखते हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों कि हमारे पास नदियां हैं और हमारे पास ये जो नदियां हैं, इन नदियों के ऊपर हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, नदियों में पानी होता है, इन नदियों के ऊपर जो पानी है इस पर हम लोग बांध बना लेते हैं और उस बांध को बनाने के बाद हम लोग क्या करते हैं, पानी को छोड़ते हैं और फिर ये पानी एक प्रकार के जो हमारी टरबाइन होती है उस पर घूमता है, गिरता है, फिर टरबाइन घूमने से बिजली बनती है। अब इसके जरिए हम लोग बिजली बना रहे हैं। हम नदी पर बांध बनाकर जो बिजली बना रहे हैं ये किस प्रकार का संसाधन है दोस्तों, इसको हम लोग सिंचित कोष के नाम से पुकारते हैं। क्यों है सिंचित कोष? क्योंकि आप देखते हैं कि भारत में जितनी भी हमारी नदियां हैं, क्या हम हर नदी पर ऐसा कर रहे हैं बांध बनाकर? नहीं, है ना, बहुत सीमित कर रहे हैं। हमारे पास नदियों पर बांध बनाकर बिजली बनाने की सारी टेक्नोलॉजी मौजूद है, मौजूद है। क्या हम हर नदी पर ऐसा कर रहे हैं? नहीं। तो ऐसे हमारे संसाधन जिनको प्रयोग करने की टेक्नोलॉजी भी है, हम इनको करना भी चाहते हैं लेकिन हम कर नहीं रहे हैं, तो इनको हम लोग सिंचित कोष की कैटेगरी में जानते हैं, जिनका प्रयोग बहुत सीमित तौर पर हो रहा है। अगला है कि इनमें से कौन अजैव संसाधन नहीं है। अजैव संसाधन का मतलब है दोस्तों जिनके अंतर्गत आप देखते हैं कि जिनके अंदर जीवन दिखेगा, है ना। अजैव का मतलब है जिनके अंदर जीवन होता है। देखिए चट्टान जो है उसमें जीवन नहीं है, खनिज के अंतर्गत भी, धातु के अंतर्गत भी। वनस्पति जो है दोस्तों ये हमारा क्या है, जैव संसाधन है, और हमें अजैव जो नहीं था, है ना, उसको ढूंढना था, यानी कि जैव को ढूंढना था। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही बनता है। अगला संसाधन है, सॉरी अगला सवाल है कि संसार संसार का सबसे कीमती संसाधन कौन सा है? पशु, खनिज, वन या फिर नदियां। तो दुनिया का जो सबसे कीमती संसाधन है दोस्तों वो हमारे खनिज हैं। इनको बनने में करोड़ों करोड़ों साल लगे हैं और एक बार ये अगर खत्म हो जाएंगे तो इनको दोबारा प्राप्त करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। ऑप्शन बी आप देखते हैं कि बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल, संसाधन नियोजन के कितने स्तर हैं? आप सभी को पता है कि हमारे भारत के अंदर संसाधन नियोजन के तीन स्तर हैं। सबसे पहला है कि हम लोग संसाधनों को पहचानते हैं। दूसरा है कि संसाधनों को पहचानने के बाद टीम बनाई जाती है, टेक्नोलॉजी तैयार की जाती है कि इन संसाधनों को निकालें। और तीसरा है कि जब संसाधनों को निकाल लिया गया है तो अलग अलग राज्यों की जो सरकारें हैं वो एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाती हैं और एक दूसरे के साथ हर संसाधन को शेयर करती हैं। अगला सवाल है, आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि पृथ्वी सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ था? हम लोगों ने ना देखा दोस्तों कि मनुष्य ने विकास को प्राप्त करने के लिए, अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए जो हमारे संसाधन थे उनका बहुत अंधाधुंध तरीके से प्रयोग किया। तो साल उन्नीस सौ बयानवे में हम देखते हैं कि दुनिया का जो तापमान था वो तेज़ी से बढ़ता जा रहा था, दुनिया में गर्मी बढ़ती जा रही थी और लोगों को समझ में आया कि अगर हम अभी भी नहीं जागे तो दुनिया समाप्त हो जाएगी। इसी बात को लेकर साल उन्नीस सौ बयानवे में अर्थ सम्मेलन, जिसे पृथ्वी सम्मेलन भी कहा जाता है, वो ब्राज़ील के अंतर्गत हुआ था और इसको रियो सम्मेलन भी कहते हैं क्योंकि ये ब्राज़ील के शहर रियो डी जेनेरियो में हमें होता हुआ दिखता है। अगला सवाल है कि साल उन्नीस सौ बयानवे में जो पृथ्वी सम्मेलन था उसमें दुनिया के कितने राष्ट्रीय अध्यक्षों ने भाग लिया, कितने देशों के नेता लोगों ने इसमें शामिल हुए थे दोस्तों? तो लगभग 170 से जो अधिक अलग-अलग देशों के नेता थे वो उसके अंदर शामिल हुए थे। साल उन्नीस सौ बयानवे में ये जो पृथ्वी सम्मेलन था वो किस शहर में हुआ था? ये रियो डी जेनेरियो शहर ब्राजील को जो था वहां पर हुआ था और इसीलिए इसको किस नाम से पुकारा जाता है दोस्तों? इसीलिए इस सम्मेलन को रियो सम्मेलन या फिर पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी पुकारा जाता है। अगला प्रश्न है कि ब्रुंडस कमीशन ने किस वर्ष सतत पोषणीय विकास की बात करी? आप देखते हैं कि दुनिया के अंदर सतत पोषणीय विकास किया जाए, यानी कि संसाधनों को बिना नुकसान पहुंचाए बिना हमें विकास करना है, इसको लेकर एक रिपोर्ट आती है, एक कमीशन के द्वारा इस रिपोर्ट को रखा जाता है जिसे ब्रुटलैंड कमीशन कहते हैं। पूछा जा रहा है कि जो ब्रुटलैंड कमीशन है इसने कब अपनी रिपोर्ट को प्रस्तुत किया था? 1978, 1987, 1992 या फिर 1998। इसका आंसर आपको देना है दोस्तों, ठीक है, है ना। अगर आप नहीं दे पाएंगे तो हमारी जो लाइव क्लास होगी ना उसमें हम लोग आपको उसके साथ डिस्कशन करेंगे। चार ऑप्शंस आपके सामने और इसका आंसर आप लोग जरूर कमेंट में दीजिए। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसका कथन है? एक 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 आप देखते हैं कि भूवैज्ञानिक हैं, एक साइंटिस्ट हैं, जिनकी ये आप देखते हैं कि परिभाषा है संसाधन के बारे में। जो संसाधन होते हैं ना ये होते नहीं है, बल्कि मनुष्य क्या करता है अपनी टेक्नोलॉजी की मदद से संसाधनों को क्रिएट करता है। आप देखते हैं कि जिमरमैन है ना, जिमरमैन अंकल जो है दोस्तों, आपको दिखता है कि एक जर्मन भूवैज्ञानिक हैं, अमेरिका में बाद में चले गए थे, तो इन्हीं के द्वारा इस कथन को कहा गया है। बहुत अच्छी ये परिभाषा है, बहुत बार पेपर में पूछी जाती है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है, है ना। आप देखते हैं कि जो हमारे जंगल हुए प्रकृति ने बनाए हैं, नदियां भी, खनिज भी, नगर एक मानव निर्मित संसाधन है, ठीक है।
बढ़ते हैं आगे। पूछा जा रहा है कि पर्यावरण में ऐसी सामग्री जो मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता रखती है, लेकिन मनुष्य के पास उन तक पहुंचने की अभी तकनीक नहीं है, ऐसे हमारे संसाधन जो आपको दिखता है दोस्तों, जो हम आपको दिखता है कि जो हमारे आसपास मौजूद हैं, लेकिन उनको प्रयोग करने की हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है। जैसे आप देखते हैं कि हमारे पास पानी है और पानी के अंदर आप देखते हैं कि हमारे पास हाइड्रोजन गैस है, हम पानी से हाइड्रोजन गैस को अलग करने की टेक्नोलॉजी नहीं रखते हैं, इसीलिए ये जो हमारा संसाधन है ना, ये भविष्य के लिए हमने सेव किया हुआ है, भंडार के तौर पर हम लोग इसे पुकारते हैं, स्टोरेज फॉर्म में इसे हम लोग देखते हैं। और यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने आप सभी के साथ ये जो हमारा प्यारा सा अध्याय रहा था संसाधन एवं विकास, इसको आप सभी के सामने पेश किया है। इससे संबंधित जो मोस्ट इंपॉर्टेंट questions रहे थे हमने एक एक कर कर आप सभी के सामने प्रस्तुत किए हैं। आशा है कि इन सभी questions को आप लोग बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। ठीक है, अब इसी आशा और उम्मीद के साथ कि आप लोगों को हमारी क्लास पसंद आई होगी दोस्तों, मैं आप लोगों से लेता हूं विदा। आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आप लोग किस चैप्टर पर अपनी नेक्स्ट क्लास को देखना चाहते हैं, और ज़रूर ये बताइए कि आपको हमारी क्लास कैसे लगी। अपने दोस्तों मित्रों के साथ हमारी इस क्लास को ज़रूर शेयर करें। आप लोगों से मुलाकात करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। आप लोग ज़रूर बताइएगा कि अगला जो हमारा आ, क्लास होगी वो किस चैप्टर पर आप लोग कराना चाहते हैं। जिस चैप्टर की होगी सबसे ज़्यादा डिमांड, उसको हम लोग आप सभी के साथ अपनी नेक्स्ट क्लास में रखेंगे। ठीक है, आशा है कि आप लोगों को हमारी क्लास पसंद आई होगी। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया।